अब हम बात करते हैं इसके सेंट्रल बॉडी पैनल का, तो कुछ इस तरह से इसका आपको पैरामीटर फ्रेम मिल जाता है। मैं आप लोगों को कम्यूटर सेगमेंट की काफ़ी दमदार और बहुत अच्छी बाइक के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। इसका जो कलर है वो माइंड ब्लोइंग है, थोड़ा हटकर, तो आप लोग जब चलाएंगे तो रोड पर एक अलग ही प्रेजेंस आने वाला है। अब मैं आप लोगों को इसका पहले 360 डिग्री व्यू दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को एक आइडिया मिल जाए। इसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में। फ्रंट से बाइक कुछ इस तरह से दिखती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैट ब्लैक एंड ये आपको सेमी ट्रांसपेरेंट कलर में इसका विंड ब्लास्ट मिल रहा है। कलर कंट्रास्ट, जो कलर कॉम्बिनेशन है वो ज़बरदस्त है। ये कुछ इस तरह से बाइक राइट साइड से दिखती है और इसका जो टेल सेक्शन है कुछ ऐसे अपीयर होता है। यहाँ पर आप देखिए काफ़ी अच्छा इसका डिज़ाइन है। यहाँ पर लेफ्ट साइड से कुछ इस तरह से इस बाइक का अपीयरेंस हो जा रहा है। तो हमने देखा ये 360 डिग्री व्यू। इसके 360 डिग्री व्यू को देखने के बाद हम बात करते हैं इसके सेफ्टी और कंफर्ट में क्या क्या फीचर्स हैं। तो हम लोग फ्रंट से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसके अपर काउल पर क्या क्या है, इसका हेडलैम्प वगैरह। इसका जो अपर काउल है कुछ इस डिजाइन में आपको देखने के लिए मिलेगा। दोनों साइड में आपको ये स्टिकर वर्क देखने के लिए मिल जाएगा जो कि ऑरेंज कलर में है और एक ग्लॉसी फिनिश के साथ में है। इसमें काफ़ी खूबसूरत टेक्सचर देखने के लिए मिलेगा जो कि शाइनिंग के साथ में है और ये मैट ब्लैक के ऊपर काफ़ी कंट्रास्ट और काफ़ी अच्छा खूबसूरत लुक दे रहा है। इसका ये DRL headlamp आपको नीचे की तरफ देखने के लिए मिल जाएगा और इस तरह से इसका जो फ्रंट से अपीयरेंस है, आप एक तरह से देखो तो आयरन मैन का जो मुंह का मुखौटा है कुछ ऐसा यहाँ पर आपको फील देखने के लिए मिलेगा। इसका जो हेडलैम्प है वो आपको हेलोजन में मिल रहा है और इसमें जो रिफ्लेक्शन है कुछ इस तरह से है कि काफ़ी खूबसूरत आपको अपीलिंग लुक दे रहा है। और इसमें आपको एक अच्छे खूबसूरत डिज़ाइन के साथ में इसका ये साइड इंडिकेटर मिल जाता है, जिसके आउटर कवरिंग जो है वो आपको ट्रांसपेरेंट कलर में मिल रही है। ऑरेंज कलर का के बल्ब का इस्तेमाल किया गया है इसमें। और यहाँ पर आपका हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट आ जाएगा। बात करें हम इसके मडगार्ड का, तो इसमें आपको ये कुछ इस डिज़ाइन में आपको मडगार्ड मिल जाता है। कार्बन फाइबर फिनिश का ये आपको डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगा और इसका जो रियर एरिया है उसमें आपको एक्सटेंशन मिल जा रहा है। अब हम बात करें सस्पेंशन का, तो फ्रंट में आपको इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जा रहा है। इसके सस्पेंशन पर ही आपको दोनों साइड में ये रिफ्लेक्टर मिल जाता है, तो कॉर्नर पर जो आपका प्रेजेंस है उसको शो करने के लिए मल्टी रिफ्लेक्टर काफ़ी अच्छा काम करता है। जबकि रियर में आपको नाइट्रॉक्स मोनोक्रॉस सस्पेंशन मिल जा रहा है। यहाँ पर आप देखिए रेड कलर में ये मिल रहा है। अब हम बात करें इसके ब्रेकिंग सिस्टम का, तो इसमें आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जा रहा है जिसका साइज 230 का है, जबकि पीछे में आपको 130 mm के साइज का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। इसमें आगे और पीछे दोनों में ग्रे कलर का एलॉय व्हील यूज़ किया गया है बेस 5 स्पोक्स। एक्चुअली बेस 5 का बनता है लेकिन ये आपका एक्सटेंड होकर 10 हो जाता है। तो आपको काफ़ी खूबसूरत इसमें एलॉय व्हील मिल जा रहा है और इसके एलॉय व्हील पर आप ये स्टिकर वर्क देख सकते हैं, जो कि जब आप चलाते हैं तब भी और जब आपकी गाड़ी खड़ी रहती है तब भी उस समय आपके बाइक का जो लुक है, अपील है, वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। अब हम बात करें इसके टायर का, तो आगे और पीछे दोनों में ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। फ्रंट टायर का जो साइज है वो आपको 80/100 का मिलता है, जबकि रियर टायर थोड़ा सा वाइड हो जाता है रियर में आपको 100/90 का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। इसका हगर जो है वो आपको स्प्लिट में मिल रहा है, छोटा सा पार्ट आपको टायर का बीच से दिखता रहेगा। और फ्रंट जो हगर का डिजाइन है उसमें आपको कार्बन फाइबर फिनिश का ये डिजाइन देखने के लिए मिल जाएगा। इसके फ्रंट व्हील को देखने के बाद हम बात करते हैं इसके फ्रंट बॉडी पैनल का। तो हम लोग देखते हैं इसका जो फ्यूल टैंक से जो एक्सटेंशन है एरोडायनेमिक शेप में यहाँ पर मिल जा रहा है, जिसकी वजह से जो बाइक है वो काफ़ी मस्कुलर हो जाती है, काफ़ी अच्छी हो जाती है। और इसके एरोडायनेमिक शेप के ऊपर आपको ये वाइट कलर से यहाँ पर 125 का ये ब्रांडिंग मिल जाता है, जिसका एंडिंग जो है वो आपको डॉटेड फिनिश के साथ में मिल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पर अपीलिंग लुक हो जा रहा है। और इसके साथ साथ जो फ्यूल टैंक का जो सेंट्रल पार्ट है उस पर आपको पल्सर का 3D लोगो देखने के लिए मिल जाएगा दोनों साइड में, जो कि ब्लैक के ऊपर ये वाइट लेटरिंग मिलता है, सिल्वर कलर का लेटरिंग मिल जाता है। और इसका फ्यूल टैंक का आप शेप देख सकते हैं, कुछ इस तरह से आपको इसमें डिजाइन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपका फ्यूल टैंक भी काफ़ी क्लासिकल डिजाइन में है। अब हम बात करते हैं इसके सेंट्रल बॉडी पैनल का। तो कुछ इस तरह से इसका आपको पैरामीटर फ्रेम मिल जाता है, जो कि आपको मेटेलिक ग्रे कलर में मिल रहा है। और यहाँ पर आपको ये पैड मिल जाता है, जिसकी वजह से आपका जो दोनों साइड में कुशन है और मेटल को जो लेकर टच है वो आपको नहीं होने वाला है। तो आपको किसी तरह से अनकम्फर्ट नहीं होगा, गर्मी या ठंडी वाले एरिया में भी रहते हैं तो आपका मेटल से आपका जो टच है वो बॉडी का नहीं होने वाला है। और इसका जो सेंट्रल पैनल है वो आपको नेट फिनिश में मिल जा रहा है दोनों साइड में। तो वो इसका जो ओवरऑल लुक है वो इसकी वजह से काफ़ी अच्छा इंप्रूव हो जा रहा है। कंपनी की तरफ से इनबिल्ट इसमें आपको छोटा सा लेग गार्ड मिल जाता है और इसी के नीचे आपको ये अंडर कॉल मिल जाता है, जो कि स्प्लिट में दिया गया है, दोनों साइड से इसको कवरिंग दे रहा है। कैथलेटिक कन्वर्टर तक जाकर एंड हो रहा है, एक्चुअली थोड़ा सा आपको एक्सटेंशन उससे मिल जाता है। तो कुछ इस तरह से है जो कि दोनों जो कैथलेटिक कन्वर्टर इंजन दोनों को प्रोटेक्ट कर रहा है। इसके साथ साथ डस्ट वगैरह वाटर वगैरह जो है राइडर और पिलियन राइडर के ऊपर ना आए उससे भी ये प्रोटेक्शन दे रहा है। और यहाँ पर राइडर के लिए ये आपको कुशन के साथ में ये फुटरेस्ट मिल जाता है और ये आपका ब्रेक पैड हो गया जिस पर ग्रिप और कुशन दोनों मिलता है। और यहाँ पर ये मेटेलिक आपको पिलियन राइडर के लिए फुटरेस्ट मिल जाता है। इसके बाद हम बात करें सेफ्टी और कंफर्ट को लेकर, तो सीट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब आप लॉन्ग राइड पर जाते हैं तो सीट की जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती रहती है। तो हम देखते हैं इसके सीट का कैसा स्ट्रक्चर डिजाइन होगा, गेज कटिंग क्या है। तो आप देखिए इसमें आपको स्प्लिट में 2 लेवल सीट मिल जा रहा है और इसके सीट पर ये आपको डिजाइन देखने के लिए मिल रहा है। तो इसका मेनली फंक्शन ये हो जा रहा है कि लॉन्ग राइड में जो सीट की गर्मी है वो कहीं से राइडर को ये डिस्टर्ब नहीं करे। ये हिप एरिया में काफ़ी वाइड हो जा रहा है, जो फ्रंट एरिया है वो थोड़ा सा नैरो होता है, तो बाइक के ऊपर जो ग्रिप है वो भी आपको अच्छा मिलेगा। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप ये डिज़ाइन देख सकते हैं, फ्यूल टैंक का जो अपर पार्ट है वो आपको काफ़ी बाहर निकला हुआ है, तो जिसकी वजह से बाइक जो है मस्कुलर दिखती है। इसके साथ साथ यहाँ पर कम हाइट का आदमी भी आराम से इसको राइड कर सकता है, उसका ग्रिप अच्छा रहेगा। या और जब आप स्पीड में जाते हैं तो जो एयर रेजिस्टेंस है आपके नी, थाई वगैरह लेग से वो आपको नहीं होगा। इसका जो रियर पैनल है कुछ इस तरह से इसमें डिजाइन देखने के लिए मिल जाएगा और इसके ऊपर आपको NS 125 का ब्रांडिंग मिल जाता है। इसका जो कलर है वो आपको मिड सेक्शन तक आते आते खत्म हो जाता है और इसके बाद ये ब्लैक कलर में शुरू हो जाती है। तो इसमें जो कलर कंट्रास्ट है काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। अब हम बात करें इसके ग्रैब बार को, तो इसमें आपको स्प्लिट में ग्रैब बार मिल जाता है जो कि इसके टेल लैम्प से मैच करते हुए आता है और इसका जो लेवल है वो आपको दो लेवल बन जा रहा है और इसके ऊपर आपको ये स्टिकर वर्क देखने के लिए मिल जाएगा ऑरेंज कलर से। और इसका जो ये टेल लैम्प है वो भी स्प्लिट में मिलता है जैसे नॉर्मली पल्सर में आता है और इसमें भी आपका लेवलिंग हो जाता है। तो जब ब्रेक अप्लाई करते हैं तो आपका जो प्रेजेंस है रियर व्हीकल में वो आपको काफ़ी अच्छा दमदार हो रहा है और इसमें ही एक्सटेंशन मिल जा रहा है और ये आपका रिफ्लेक्टर हो गया और इसी के साथ साथ यहाँ पर ये आपका नंबर प्लेट आ जाएगा। तो ये बैक साइड से इस बाइक का कुछ अपीयरेंस हो रहा है और यहाँ पर कंपनी की तरफ से इनबिल्ट ये साड़ी गार्ड आ जा रहा है, तो साड़ी और दुपट्टा को व्हील में जाने से बचाने के लिए काफ़ी अच्छा काम करता है जो कि ब्लैक मैट कलर में यहाँ पर आ रहा है। और लेफ्ट साइड में आपको कुछ इस तरह से राइडर के लिए फुटरेस्ट मिल जाता है। यहाँ पर एक गियर पैड हो गया। ये बाइक आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ है। ये था सेफ्टी और कंफर्ट के फीचर के बारे में। अब हम बात करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन का। तो इस बाइक में आपको 124.45 cc का 4 stroke 4 valve single cylinder air cooled SOHC DTSI engine मिल जाता है, जिसका मैक्स पावर आपको 8.82 किलोवाट एट 8500 RPM पर मिलता है। इसका टॉर्क आपको 11 न्यूटन मीटर एट 7000 RPM पर मिलता है। इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बाद हम बात करते हैं इसके मीटर कंसोल का। इसमें आपको सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। ये ऑन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर ये RPM show किया। एक्चुअली ये जो RPM show करने के लिए आपको एनालॉग मीटर दिया गया है, ये काफ़ी अच्छा लगता है जब आप स्पीड में चलते हैं तो कांटा अप डाउन अप डाउन होता रहता है। और यहाँ पर आपको ये फ्यूल गेज मिल गया, ये आपका स्पीडोमीटर, आपको घड़ी देखने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पर आप टाइम देख सकते हैं। और यहाँ पर ओडोमीटर, आपकी बाइक कितना चली है। यहाँ पर गियर पोजीशन मिल जाता है, गाड़ी न्यूट्रल में है, गियर में है, और इंजन के माल फंक्शनिंग के लिए। तो ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इसके मीटर कंसोल से मिल जाता है। इसके साथ साथ आप अपने ट्रिप को भी देख सकते हैं, यहाँ से सेट कर सकते हैं, ट्रिप ए ट्रिप बी, ऐसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम बात करें इसके रेसिंग बार का, तो इसमें आपको स्प्लिट में इसका रेसिंग बार मिल जाता है और जिसका थोड़ा सा पोर्शन जो है आपको ये सिल्वर कलर में देखने के लिए मिल जाएगा। और इसका जो रियर व्यू मिरर है कुछ इस तरह से डिजाइन में देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर। अब हम लेफ्ट हैंडल बार पर स्विचेस की बात करें तो इसमें 4 स्विच मिल रहा है, फ्रंट में पासिंग लाइट और यहाँ पर अपर एंड डीपर, इसके साथ साथ ये साइड इंडिकेटर और बीच में आपको न्यूट्रल करने के लिए ये आपको पुश बटन मिल जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर अब राइट हैंडल बार पर देखें तो यहाँ पर 2 स्विच मिल रहा है, रेड कलर में आपका एक किल स्विच मिल जा रहा है और यहाँ पर ये स्टार्ट करने के लिए स्विच मिल जाता है। ये सारा डिटेल था इसके रेसिंग बार और स्विचेस के बारे में। अब हम बात करते हैं इसके डायमेंशन का। इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस आपको 179 mm का मिल जाता है और इसकी जो हाइट है ये है 1078 mm का। इसका व्हील बेस आपको 1358 mm का मिल जाता है और इसका जो कर्व वेट है 144 kg का है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं पेट्रोल टैंक को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर ये आपको एडिशनल नॉब मिल जा रहा है। तो अगला हमने इस बाइक को देखा, काफ़ी अच्छी लग रही है और इसका जो ऑरेंज कलर है वो मुझे बहुत पसंद आया। ये थोड़ा hard colour है, नॉर्मली ये देखने के लिए नहीं मिलता है।
ये KTM है, हाँ।
तो ये बाइक कितने कलर में अवेलेबल है?
ये चार कलर में अवेलेबल मिल जाएगा आपको, red colour, grey colour, orange colour, blue colour.
हाँ,
Blue colour
और इसका जो फ्यूल टैंक का कैपेसिटी वो कितना है?
30 लीटर का है।
30 लीटर का। और टॉप स्पीड कितना जा रही है?
ये आपको 115 तक जाएगा।
115। और इसका जो माइलेज है वो कितना मिल रहा है?
ये आपको 125 पावर है इसमें, तो आपको कम से कम 50 प्लस मिल जाएगा, 55।
50 प्लस है, यानी एक परफेक्ट कम्यूटर बाइक हो गई।
हाँ,
आराम से मतलब अच्छा खासा माइलेज मिल रहा है और स्टाइल भी मिल रहा है और बहुत अच्छी बाइक हो जा रही है। और इसका जो प्राइस है वो कितना पड़ रहा है?
ये आपको 1,22,000 है, इसका डिस्काउंट करके 1,18,000 तक दे देंगे।
डिस्काउंट बाद आप लोगों को 1,80,000 का मिल रहा है, इंक्लूडिंग एवरीथिंग। एक्सेसरीज वगैरह भी मिल जा रहा है, एक्सेसरीज में हेलमेट, पार्किंग कवर वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा।
हाँ, पार्किंग।
तो काफ़ी अच्छा सौदा है। यहाँ का कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए।
मेरा शोरूम Byculla में है, रानी बाग बगल में। मेरा नंबर नोट डाउन कर लो, 9867642836।
225.
चलिए, तो ये सारा डिटेल था, इसी नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि कोई भी फर्दर क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। यदि कुछ छूट गया तो आप हमें बताइए, नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको कवर करने की कोशिश करूँगा। Thank you, bye bye.